कि जाहिन मैं हूँ काजिब सर आज हम लोग जो है एक्जाम टॉनिक डेस सिरीज का कि 29 डेस पर काम करेंगे और यह थार्ड राउंड का नवा दिन है और एक दिन और चलेगा उसके बाद यह सारा खतम हो जाएगा है ना जो कि हम लोग को तीन सो अब्जेक्टिव को सर हो जाएंगे चलिए बढ़ते हैं आज का कोशन देखने के लिए क्या है तो आज का हम आज करते हैं माध्यक निकालने के लिए बताय थे बढ़ते क्रम ने जै लिखो लेए और यो बीच में आएगा वोई उसका क्या क्या राता है माध्यक्श तो इसके बाद कि इन उसके बाद का पांच उसके बाद अगला नमग स्वाल के लिए बहुत ही असान था ठीक है और अगला नमग स्वाल है हम लोगों का यहां पर लिखा हुआ है कि इतना का बहुलक बहुलक कैसे निकालते हैं पता है हम लोगों को बहुलक निकालने के लिए बताये थे कि जो सबसे अधीक बारा आएगा मतलब सबस सबसे ज़्यादा वार है एक दो तीन चार तीन चार वार है सबसे ज़्यादा वाक्ती नहीं है इसलिए इसका बहुलक हो जागा तीन जो कि आपसर नमबर ए बिल्कुल कोड़ेक्ट होगा एफ और अभी तो आए हो सनम फिर क्या कहना अभी तो पूरे मैथ है पढ़ना अभी पूरे मैथ है पढ़ना चलिए बढ़ते हैं अगला नमस्वाल के लिए तो अगला नमस्वाल यहां पर क्या करा रहा है र्यान देंगे बहुत ही आसान वर अंतराल दस से 20 का वर्ग चीन क्या होगा वर्ग चीन के लिए हम लोग को पता है उच सिमा पलस निम सिमा बटे तीस अबटे में दू मतलब 15 मेरा इसका वर्ग चीन हो गया ऑफसर नमबर भी बिल्कुल कोड़ेक्ट होगा विफोर बेचेने दिल आपको पुकारे प्लीज एक बड़ा के मैनत जरूर पर लें है ना चलिए बहुत आसान था वर्ग चीन उस सिमा पलस निम सिमा बटे दू होता है इसको जोड़ दिये दो से भाग दिया अंसर आगया चलिए अगला नवर सवाल करते हैं तो अगला नवर सवाल यहां पर है हम लोगों का 84 ठीक है लिखा है वर्ग अंत्राल यह के लंबाई कितना है वह इसे दिखरा है कि 5-10 10-15 15 20 कितना का गेप है गेप कितना का है तो 5 का है इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 5 option number A बिल्कुल correct होगा A4 अभी अभी तो आए हो सनम फिर क्या कहना अभी तो पूरे math है पढ़ना अभी तो पूरे math है पढ़ना चलिए बढ़ते हैं अगला नवर सवाल के लिए तो यहां पर देख रहे हैं अगला नवर सवाल हम को 85 का सवाल बहुती हासान बहुती सिम्पल ठीक है चलिए इसको करके देखे है क्या है है इसको कुर सॉल्फ और ना है देखिए तो से को क्या करेंगे 1 ड़ लिख सकते है । Deep Queen अब पलस टैन को लिख सकते है sin थीटा बट्टेil car साइन थीटा ठीक है इसको वह से को यह रहना देए 1-1 थीटा ठीक है आप दखिए आगे इसको स्वाल करेंगे तो क्या होगा यहां यहां पर कॉस्टीटा हो जाएगा पुझाइगा ना आप कॉस से कॉसे भाग देंगे एक मरतब़ा एक को गुना करेंगे एक साइन को साइन होगा है ना इंटू में हमको 1-80 पहले से है अब दोखिए ए प्लस बी फर्मूला पर आगे this स्वार मैनस बी एस्कॉर मतलब 1-1 स्कॉर थीटा कश्ट गजाएगा बटे में कॉस थीटा अब बताएं वन स्वाइन स्वाइब कर जाएंगा तो मेरा अंजर आ गया कॉस्टी टाही आंजर आ गया ठीक है जो कि ऑफसर नंबर ये बिल्कुल क्लेक्ट दिख रहा है हैना चलिए बढ़ते हैं अगला नबर स्वाल के लिए बहुत यासान था हना 86 नमर्श वाल देख लिजिए ठीक है यहां पर करा कि आना पांच संख्याओं का माध्य दिया है कितना 18 और एक संख्या को होटा दी जाए तो माध्य 16 है तो हटाए गई संख्या क्या है बहुती जबरदस्थ सवाल है ना ध्यान दीजेगा पांच संख्या का माध्य 18 माल कdetermते हैं कि वह पांच संख्या का योग एक्स है तो 5 संख्या जाता है शकते हगा तो महाध निकले Recht जो दिया est-ra यह एक्स निकाले तो शकलेये नब साग्फ एक्षन का योग देखनाया अब क्या क्या थेmind 2HH एक संख्या होगा थो toler बच्छा ड मुई उंथा तरा अर्फ particularly energy and मेतलब नबय में एक संख्याओ वाइła मालो मध लेजे कि वह टाते थे तब क्या गा सम्ख्या बच्छा जो चाहर बच्रास होगा कितना गुल्कुल कोदू और गफ्राइबगा गूर इसको सोल यॐ पडालियने गणितना हो जाएगा है ना चलिए क्या कर रहा है अगला नवर सबार 87 अट 27 में यहां लिखा हुआ है कि वहुलक समानेता हुआ चर्मान होता है जिसकी बार मारता होती सबसे कम सार्वाधीक विल्कुल शही होगा भी और सबसे अधीक बारंबारता ही वाला क्या होता है यह तो अगला नंब सवाल के लिए तो देख रहें यहां पर 88 ज्यांत है लिखा वा है निम्नांकित आख्रा को बढ़ते करा में लिखा गया है पहले से बार्ति पंधिय। इसका माध्यakah 35 है, तो ADS का माना क्या होगा? देखें, माध्यakah कैसे निकालते हैं, हम लोगों पता है पर भर्ति करम या घर्ति करम में लिए रहते हैं, पहले से लिका हुआ है, इसके बीच में जो होगा, वह उसका माध्य haram, देखिए इधर से बीच पर लें गिंती करें एक दू तीन चार पांच छो साथ आठ नो दौस दौसा है इसका मतलब दौस वट्टा दू बराबर पांच मतलब पांच हमां चछाथा फ़द इसके बीच में आएगा क्यों कि समसंग क्या है ना समसंग क्या में पांच वह होता ह हैं तो यहां ऑन पांच में पांच होजाएं एक दू थिन चार पांच छोठा पद यह मतलब यह दोनों दो बीच में वितृष नहीं होता विस वास्तों गिंटी करके देखे़ एक दू द्सार रिदेंगा मतलब यहीं भीच में और तो जो बीच में आएगा आएㄎ अगर तो अंग बीच में आ रहा है तो दोनों को जोर करके दो से भाग देते हैं तो उसी वही उसका माध्यक होता है मतलब 34 पलस एक्स अबटे दू बराबर हो जाएगा हमको 35 यही न इसका माध्यक होगा होगा न जो कि 35 दिया है यहां से निकालेंगे सीधे सीधे एक्स का मान निक है चलिए अगला नंबर स्वाल के लिए न एक्ति-णाइन ऐस अचन राजमेंगा तो इसका एक सेटेर जाब सब्सक्रददमान सबीनते हैं उफ्किसका तो वहां स्वारत असके सकर अंप जब्सक्रदमायर्ट कहता है प्रलस और आसो नमाइन हो एक सेकेंडीन एक्से स्कुर्ण पर जाएगा है ना इसलिए मेरा आप सो नमग भी बिल्कुल कोड़ेक्ट हो जाएगा है ना चलिए बरते हैं अगला नमग स्वाल के लिए बहुती सुन्दर बहुती आसान लाश्ट सवाल है आज का ध्यान देंगे यहां पर लिखा है कि संबेलन का संपुर्ण प यूठ यहां से चुपव और मुंग स्वाल हो जाएगा यह मेरा आनसर हो जाएगा जो की आप सब्सक्राइब करेक्ट है सीफोर चले कहीं घूमने चले वह से इसका फ्रमूला है आपको formula याद रखना है या नहीं संपोर नहीं याद है अगर आपको वक्र याद है तो वक्र में ही हम विरत का उपर और नीचे में विरतकार भाग होता है दोनों को जोड़ देंगे तो वो मेरा answer आजएगा ठीक है तो इस तरीके से आज हम लोग आज भी 10 objective question कर लिए है बच करता होगा ठीक है तो थांक्यू सो मच मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद है हम आज हम और बदो कर दो सकता है तो आज है घ।